जीक्या टीवी देखने वाले समू दर्चिकांद जीहैं एक हैं नू तानवाद अज है यह वहर जाँगे गर्मी भाहनाे गर्मी भुटीन हुआ सब्सक्राइड अज़िस के मैं जद आप भुर्मी भुटीन है यह ड्यादा पहने हैं तोükड़े बाहर जाना हुआ झाँ झाएग तो में जा सकती हैं कि अच्छित करल लिया जिए उन्छ मुंदें का需 करतु रहे या बहुत ज़्यादा गर्मी पाहना करियां दी जान जान दी भी आपा खबरां आमी यह सुन दे हैं कि लू लगगा नाल मौता हो यहां सो गर्मी वेच बचिया जा सकता आपा चोटे-चोटे नुक्ते बद के अपा बच सकते हैं जब गर्मे वेच जदो भी बार निकलना होवे ता सेर उपर तोलिया प्योंके गिल्ला करके रख लो यह शत्री दी वर्तो करन नाल भी लू लगएं तो बचा जा सकता है निम्बू दी सकंजबी पी नाल भी बहुत ज़्यादा राहत मिल दी है निम्बूनू विचकारू कटके पीसी होई काली मर्च अत्य सेंदा नमक लाके चूचतना लू दा प्रकोप खत्म हो जान्दा लू दे प्रकोप तो पीर्त व्यक्ति दे सिर विच ठंडा पानी पाना चाहिदा है किसे बी बरतन विच पानी पाक है उस विच बर पाक है रोगई दे स्रीड ते सपंज करनी चाहिए घला तो लिया करके जहां सपंज लेके रोगई ते सरीड दे वो उद्रन लाना चाहिएther तो उदन आल भी बहुत रहात मिल दी है लू लगन ते प्याज़ दे रास्दा सेवन करनाल बहुत लाव होंदा है इसके उसवे थोड़ा जब पुन्या होया पिस्या जीरा ते मिश्टी मलाके सेवन करनाल लैनल बहुत अराम मिलदा है जे कर लू लगन दे कारण रोगी दे हत्था पैरा अते बदन स्रीर वेच जलन होन लग जावे ता इमली नू पानी विच कोल के पानी दा स्रीर ते लेप करनाल जलन खत्म हो जान दी है कच्चे अंब जा छोटी अंबी नू गरम पूबल विच मतलब गरम जड़ी स्वाज दी पूबल वज़ेच पौनके उसदा रास कड़के जा उसे गुद्धे नू पानी विच मलाके उसवे थोड़ी जी छक्कर पाके रोगी नू थोड़ी थोड़ी मात्रा विच देन नौ पलांदे रहन नौ भी लूद दा प्रकौब खत्म हो जानदा है बेल दे शर्बत विच निम्बू दा रास अत्य थोड़ा जा सेंदा नौक मलाके दो तेनवारी पीन नौ भी लूद दे प्रकौब तो बचया जा सकता है बेल दे गुदे विच दूद दी मलाई मलाके खान नौ गर्मी दी रुत विच लू लगएं दे हानी कारण पर वा वा तो शटकारा पाया जा सकता है निम्बू दे रासिदी सकंजमी विच चिन्नी अते सेंदा नमक मलाके दिन विच दो तेनवार पीन नौ लू लगएं तो बचया जा सकता है शोटे बच्चे लू तो पविच को मन फिरंते लू लगजावें ता ठंडे पानी विच हराता निया पीस के थोड़ी जी मिश्री मलाके पलान ना बच्चे नौ राम मिलदा है आवलेया नौ पानी विच अबाल लवो पुन लवो थोड़ी जी मातरा विच पीड़त व्यक्ति नौ दिन विच तेनवार सेमन कराओ देओ जिस दिना लू तो बचा हो सकता है लू तो पीड़त होंते निम्बू संत्रा ते मसम्मी दा रास ठंडा करके पीनल बहुत फैदा मिलदा है संत्रे जा मसम्मी दे रास विच थोड़ा जा सेंदा नमक मलाके भी पीता जा सकता है जिसन थोड़ा टेस्ट वधिया हो जन्दा आलू बखारे दे चार पान दाने हलके गरम पाने विच पंदरा वी मिन्ट पाके रखो फिर इस पानी नू पूर्ण लिवो इस पानी भी थोड़ा जा सेंदा नमक मलाके दिन विच चार पान्ज वार सेमन करो रोगी नू देव ते लू तो रात मिल दिया फालसिया विस सेंदा नमक मलाक खान नाल लू लगन विज़ काफी लाब हुंदा है फालसे अते शेहतूत दा शर्बत पीन नालवी लू दा परकौप खत्म किता जा सकता है लू तो पिरत वे अक्तिदे पैरा विज़िया तलियां जालसे अते सेर विज़ किया कद्वी मालक करनाल भी काफी अराम मिलता है नारियल दा पानी पीना भी गर्मिया दे वेच बड़ा ही फैदे मंद है भी पीनते रहना चाहिँदा है गर्मी दी रूत वे Celा नमक में लाक के पीनना अराम मिलता है बहुत फैदा है पदिन्य दे भी पच्ची ग्राम पते पीस के सफैद जीरा तिन ग्राम अते लोंग पीस के मलाके दिन विच दो तिन वार समंदत व्यक्तिनू द्यो व्यक्तिनू चटाननाल लू दे प्रकौब तो बचया जा सकता है लू तो पीड़ते व्यक्ति नू दिन विच दो तिन वारी चंदन दा थंडा शर्वत पलान नाल भी अराम मिलदा है वाद तो वाद कई वारी थोड़ा थंडा पाने पी नाल रोगी नू लू लगन विच काफी अराम मिलदा है जदो भी गर्मिया दे विच्छा पाँ बार जाईए ऐस गल्दा ख्यार रखिये अपने कोई चाहते शत्री होने चाहिए शत्री अपने पजाबी जड़ा सबाहनी है गार नार लाकर जानता थोड़ा जा संग महसूस कर देने पर उदनला पाँ लू तो बचा जा सकता है गर्मी दे प्रकौप तो बचा जा सकता है बाद तो बाद पानी पीना चाहिए गर्मिया चाहिए ते हमेशा सेर ताक के ही बार निकलो गर्मिया दे विच्छ क्योंकि सूर्ज दी सिद्धियां कि इना तो अटे सेर दे विच्छ प मेरि आप सबनों बेंती है जिनना ने हाले तक अपने इस चैनल नों सब्सक्राइब नहीं किता सब्सक्राइब करके बेल आइकोन दीके अटी दबालन ता जो आण वाले प्रोग्राम माँ बारे पता चलदा रहा है ते अब मिल दें हैं किसे अगले टोपक ते अगली बार तह तक वाच पार जी कार टीवी तैंक यू